Shielded का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Shielded का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे शील्ड किया गया हो या जो शील्ड किया गया हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Shielded कह सकते हैं। इसके अलावा Shielded जो है वो शील्ड का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि शील्ड की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Shielded. और शील्ड का अर्थ होता है रक्षा करना, ढाल से रोकना, हिफाजत कर देना, बचाना या रोकना। तो जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने अपनी आंखों को धूप से बचा लिया तो आप कहेंगे he shielded his eyes from the sun. He shielded his eyes from the sun. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसे उसकी माँ ने सज़ा से बचा लिया था तो आप कहेंगे he was shielded by his mother from punishment. He was shielded by his mother from punishment.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।